तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में किसने छठे Hollywood critics association film awards में सर्वश्रेष्ठ अंतरराष्ट्रीय फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो आंसर होगा आर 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 ने। तो एस एस राजामौली के निर्देशन में बनी है आर आर आर, जिसने छठे Hollywood critics association film awards में सर्वश्रेष्ठ अंतरराष्ट्रीय फिल्म का पुरस्कार जीता है। और इसी से संबंधित अगर कुछ और current affairs में आपको रिवाइज कराऊं तो अभी हमने पढ़ा था Dada Saheb Phalke international film festival awards में international film of the year का पुरस्कार जीता आर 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 ने। अभी जनवरी 2023 में हमने पढ़ा था क्रिटिक्स चॉइस अवार्ड्स 2023 में आर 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 मूवी ने दो पुरस्कार जीते थे, एक सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा के लिए और दूसरा सर्वश्रेष्ठ गीत है ना जो इसका नाटू नाटू उसके लिए। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था सबसे इंपॉर्टेंट गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड्स में नाटू नाटू ने बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड जीता था। और फिर हमने पढ़ा था 50वें सैटर्न अवार्ड्स में बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म का पुरस्कार जीता आर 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 ने। और एस एस राजामौली ने आर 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 मूवी के लिए ही New York film critics circle में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड जीता था। तो अभी इस मूवी ने कई सारे अवार्ड जीते और जितने भी जीते मैंने इस प्रश्न में आपको सारे रिवाइज करवा दिए, तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किसने 2023 मार्कोनी पुरस्कार को जीत लिया है? तो आंसर होगा हरि बालकृष्णन ने। तो कंप्यूटर वैज्ञानिक हरि बालकृष्णन को 2023 के मार्कोनी पुरस्कार से अभी सम्मानित किया गया। वह अमेरिका का जो एमआईटी कॉलेज है, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, उसमें प्रोफेसर हैं और इन्हें ये पुरस्कार वायरलेस नेटवर्किंग और मोबाइल सेंसिंग में उनकी मौलिक खोज के समाज पर व्यापक प्रभाव की पहचान के लिए दिया गया है। नाम याद रखना, हरि बालकृष्णन। आप जानते हो जेएसडब्ल्यू के चेयरमैन हैं सज्जन जिंदल और इन्होंने एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का खिताब जीता। और डॉक्टर महेंद्र मिश्रा अभी बांग्लादेश के कैपिटल ढाका में वहां के जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया इन्हें। और अप्पा साहेब धर्माधिकारी महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार मिला था इनको। तो ये नाम न्यूज में थे सारे, ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसे बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन का अवार्ड मिला है? तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर को। तो अभी इंडिया टुडे टूरिज्म सर्वे ने जम्मू कश्मीर पर्यटन को सर्वश्रेष्ठ पर्यटन पुरस्कार के लिए चुना है, तो ये आप ध्यान रखना। अच्छा, इसी तरह से एक और प्रश्न आपको याद आ सकता है। अभी केरल पर्यटन ने भी वर्ल्ड ट्रेवल मार्ट में रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड को जीता था, याद आया आपको? चलो ये बताओ, एक नया डे पूछ रहा हूं आपसे, global tourism and resilience day, वैश्विक पर्यटन लचीलापन दिवस हमने कब मनाया? ये नया डे है, ध्यान रखना, 17 फरवरी को। और इसी से रिलेटेड दो डे तो आपको याद होंगे, एक तो नेशनल टूरिज्म डे वो हम 25 जनवरी को मनाते हैं और वर्ल्ड टूरिज्म डे 27 सितंबर को मनाते हैं। चलो ये बताओ अभी अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला फितूर 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? मैड्रिड, स्पेन में। और अगर मैं आपसे पूछूं कि शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन ने पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी किसे बनाया, तो आंसर होगा वाराणसी को। आप जानते हो 2022 में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने travel and tourism competitiveness index को जारी किया था, उसमें भारत 54 नंबर पे था और टॉप जापान था। तो ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में मैनहोल की सफाई के लिए बड़े पैमाने पर रोबोटिक्स तकनीक का उपयोग करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया? तो आंसर होगा केरल। तो अभी केरल सरकार ने 24 फरवरी को केरल के त्रिशूर जिले के गुरुवयूर शहर में सीवेज को साफ करने के लिए रोबोटिक स्कैवेंजर, जिसका नाम है बैंडिकूट, इसका इस्तेमाल किया और इस तरह केरल देश का पहला राज्य बन गया है जिसने अपने सभी चालू मैनहोलों को साफ करने के लिए रोबोटिक तकनीक का इस्तेमाल किया हो। इस रोबोट का नाम याद रखना बैंडिकूट है। इसे तिरुवनंतपुरम स्थित जेनेर रोबोटिक्स ने तैयार किया है। और आपको बता दूं, अभी इसने केरल स्टार्टअप मिशन के द्वारा आयोजित हडल ग्लोबल 2022 कॉन्क्लेव में केरल प्राइड पुरस्कार जीता था। अच्छा, दो तीन प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा इसी से संबंधित है। अभी तमिलनाडु ने अपने सेप्टिक टैंक साफ करने के लिए आईआईटी मद्रास की मदद से एक रोबोट तैयार किया था। उस रोबोट का नाम पूछना चाह रहा हूं मैं आपसे, तो आंसर होगा उसका होमोसेप। अब दूसरे प्रश्न का उत्तर दो। देश का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक टेक्नोलॉजी पार्क, जिसे कहेंगे आर्ट पार्क, ये कहां पे स्थापित किया गया? तो आंसर होगा बंगलुरु में। और बड़ा सिंपल प्रश्न है अब तीसरा वाला, कि इसरो ने आ, किस नाम से एक हाफ ह्यूमनॉइड रोबोट बनाया था गगनयान मिशन के लिए? तो आंसर होगा व्योमित्र। ये नाम याद रखना आप। चलिए फिर बताइए, हाल ही में सात वर्ष के प्रिंस जिग्मे नामग्याल वांगचुक ये किस देश के पहले डिजिटल नागरिक बने हैं? तो आंसर होगा भूटान। तो भूटान के royal highness the Gyalsey Prince Jigme Namgyal Wangchuck ये Bhutan national digital identity mobile wallet के साथ जुड़कर के देश के पहले डिजिटल नागरिक बन गए हैं। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में यूपीआई पर रुपे क्रेडिट कार्ड को जोड़ने वाला पहला निजी क्षेत्र का बैंक कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा एचडीएफसी बैंक। तो एचडीएफसी बैंक अपने ग्राहकों को यूपीआई भुगतान के लिए रुपे क्रेडिट कार्ड के इस्तेमाल का विकल्प दे रहा है। इस तरह से पेमेंट की प्रोसेस काफी आसान हो जाएगी। वहीं क्रेडिट कार्ड से यूपीआई पेमेंट की सुविधा देने वाला एच बैंक ये निजी क्षेत्र का पहला बैंक बन गया है, इसलिए भी ये प्रश्न इंपॉर्टेंट होता है। और अब ध्यान देना, यहां से लिंक करके कुछ पॉइंट मैं आपको रिवाइज कराऊंगा जो भी हाल ही में कुछ दिनों में हमने पढ़े हैं। जैसे कि प्रश्न पहला ये बनेगा कि अभी यूपीआई पर रुपे क्रेडिट कार्ड को सपोर्ट करने वाला भारत का पहला Application कौन सा बना? तो आंसर होगा मोबीक्विक। और आप जानते हो किस भुगतान Application के द्वारा भारत में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय यूपीआई भुगतान सेवा को शुरू किया गया? तो आंसर होगा फोन पे। और आप जानते ही होंगे वैसे भारत के यूपीआई सिस्टम को अपनाने वाला पहला देश कौन सा बना था? तो नेपाल बना था। चलो ये बताओ, यूपीआई लाइट फीचर को लॉन्च करने वाला पहला बैंक कौन सा है? तो पेटीएम पेमेंट बैंक है। और अभी हमने पढ़ा भी था कि भारत के यूपीआई ने किस देश के पे नाउ पेमेंट सिस्टम के साथ मिलकर के real time cross border agreement किया है? तो आंसर होगा सिंगापुर। देखो एचडीएफसी बैंक की बात करें तो स्थापना होती है 1994 में, हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके एमडी सीईओ शशिधर जगदीशन है और इसके टैगलाइन होती है we understand your world. अभी आपको याद हो तो एचडीएफसी बैंक ने ही भारत की पहली इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी की थी, यानी कि आप कह सकते हो इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी करने वाला पहला बैंक आपका एचडीएफसी बैंक है। अभी हमने कुछ दिन पहले पढ़ा भी था इसे। अभी इंडियन ओवरसीज बैंक की बात करें तो इसके एमडी सीईओ बने अजय कुमार श्रीवास्तव और अभी इसने इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी योजना को भी शुरू किया। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक भारत का पहला स्टिकर आधारित डेबिट कार्ड इसने लॉन्च किया और फेडरल बैंक नए टैक्स प्लेटफॉर्म पर सूचीबद्ध यानी कि लिस्ट होने वाला पहला पेमेंट गेटवे बना था। ध्यान रखना, ये पॉइंट्स भी बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट ये कहां पे लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। तो अभी 19 फरवरी को चेंगलपट्टू के पट्टीपुलम गांव तमिलनाडु से doctor APJ Abdul Kalam satellite launch vehicle mission 2023 के हिस्से के रूप में विभिन्न राज्यों के छात्रों के द्वारा बनाया गया भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट लॉन्च किया गया है। तो ये आप ध्यान रखना। अच्छा, आप जानते हो भारत का पहला निजी तौर पर विकसित रॉकेट का नाम क्या था? विक्रम एस, जिसको स्काई रूट कंपनी ने बनाया था। और स्काई रूट से ही आपको याद आएगा, इसने ही भारत का पहला निजी तौर पर क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन का परीक्षण किया था, उसका नाम रखा था धवन वन। आपसे अगर पूछूं कि भारत का पहला निजी पायलट इंजन कारखाना ये कहां पे खोला गया, तो आंसर होगा चेन्नई में। इसको किसने खोला? अग्निकुल रॉसमॉस ने। और अभी इसरो ने भी भारत का सबसे छोटा रॉकेट लॉन्च किया था जिसका नाम है S S L V D two, यानी कि small satellite launch vehicle D two. कहां से? श्रीहरिकोटा, आंध्र प्रदेश से। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं कि फरवरी 2023 में ICC women's T twenty world cup 2023 का खिताब किसने जीत लिया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर तो होगा ऑस्ट्रेलिया ने। आपको याद है ICC women's T twenty world cup, पहले तो ये बताओ इसका आयोजन कहां पे हुआ? तो आंसर होगा साउथ अफ्रीका में। और ये फाइनल खेला गया ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के बीच में, जिसको जीत लिया ऑस्ट्रेलिया ने। उपविजेता साउथ अफ्रीका है, ये ध्यान रखना।
ऑस्ट्रेलिया ने छठी बार यह खिताब जीता है। अब एक और पॉइंट मैं आपको बता रहा हूं, इस साल आपने कहा ये ICC women's T twenty world cup का आयोजन हुआ साउथ अफ्रीका में। अगले साल इसका आयोजन कहां पे होगा 2024 में, तो वो भी याद रख लो, बांग्लादेश में होगा। और इसी तरह हम लोगों ने पढ़ा था women's under 19 T twenty world cup का खिताब किसने जीता? अभी भारत ने जीत लिया इंग्लैंड को हरा करके। पहली बार भारत ने कोई महिला महिला आईसीसी टूर्नामेंट जीता, तो ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। और ये भी कहां पे हुआ था? ये भी साउथ अफ्रीका में हुआ था, तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना। कुछ और पॉइंट आपको रिवाइज कर रहा हूं, तो 2022 में जो अंडर 19 विश्व कप हुआ था वेस्ट इंडीज में हुआ था, उसको भारत ने जीता था इंग्लैंड को हरा करके। अभी blind T twenty world cup 2022 का आयोजन हुआ था भारत में, उसको भारत ने जीता है बांग्लादेश को हरा करके। 2022 में जो आईपीएल का आयोजन हुआ था, 15वां एडिशन था, भारत में हुआ था, गुजरात टाइटंस ने जीता था राजस्थान रॉयल्स को हरा करके। आपने पढ़ा आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो 2022 में हुआ था ऑस्ट्रेलिया में, उसको इंग्लैंड ने जीता था पाकिस्तान को हरा करके। और ICC women's cricket world cup का आयोजन हुआ था 2022 में, बात कर रहे हैं, न्यूजीलैंड में हुआ था, उसको ऑस्ट्रेलिया ने जीता था इंग्लैंड को हरा करके। तो ये पॉइंट्स भी आप याद रखना, सारे इंपॉर्टेंट है। हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, हाल ही में किस राज्य ने सीनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप को जीत लिया? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश ने। अच्छा, ये hockey India senior women's national championship 2023 की बात कर रहे हैं, जो कि इसका तेरहवां एडिशन है। ये हुआ कहाँ पे? आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में। तो इसमें याद रखना, पहले स्थान पे मध्य प्रदेश रहा, दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र है और तीसरे स्थान पे है झारखंड। अच्छा, आपको याद होगा अभी 2023 में ही हमने पढ़ा था जो नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन हुआ था लेह लद्दाख में, उसको जीता था आईटीबीपी ने। और अभी जनवरी में ही मेंस हॉकी वर्ल्ड कप का आयोजन हुआ था उड़ीसा में, जो कि इसका पंद्रहवां एडिशन था, याद है आपको? उसमें पहले स्थान पे जर्मनी था, दूसरे पे बेल्जियम था और तीसरे पे नीदरलैंड था। वैसे आप जानते हो हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन बन गए? दिलीप टिर्की बन गए। साथ में याद रखना, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन बन गए? मोहम्मद तैयब इकराम बन गए। और इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हेडक्वार्टर मिलेगा लुजैन स्विट्जरलैंड में। और पिछले साल सुल्तान जौहर हॉकी कप, इसका आयोजन मलेशिया में होता है, इसको भारत ने जीत लिया ऑस्ट्रेलिया को हरा करके। और आपने पढ़ा था F I H hockey five S का पहला खिताब किसने जीता? भारत ने, पोलैंड को हरा करके। कहां पे हुआ था? लुजैन स्विट्जरलैंड में। अच्छा, हॉकी से संबंधित कुछ ट्रॉफीज हैं, कुछ कप से मैं आपको रिवाइज कर रहा हूं। तो अजलान शाह कप का संबंध किससे है पूछेंगे तो हॉकी से है। आगा खां कप हो गया, नेहरू कप हो गया, ध्यानचंद कप हो गया, रंगास्वामी कप हो गया, सिंधिया कप हो गया, रणजीत सिंह कप हो गया। इन सब का संबंध आपके हॉकी से है।
तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे चलिए फिर बताइए, अभी फरवरी 2023 को रियल स्पोर्ट्स इंडिया के सहयोग से पर्यटन मंत्रालय ने पहली स्नो मैराथन का आयोजन ये कहाँ किया? तो आंसर होगा जम्मू में। तो रियल स्पोर्ट्स इंडिया के सहयोग से पर्यटन मंत्रालय ने अभी 26 फरवरी को जम्मू के भद्रवाह में पहली स्नो मैराथन का आयोजन किया। और मैराथन से एक प्रश्न और बनेगा आपका कि भारत की पहली फ्रोजन लेक मैराथन की मेजबानी कौन करेगा? लद्दाख। लद्दाख की जो पेगोंग तसो झील है वहां पे होंगी ये। अभी भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट ये कहाँ पे खुला? जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में। और अभी हमने पढ़ा था खेलो इंडिया विंटर गेम्स का जो तीसरा संस्करण अभी हुआ जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में हुआ, उसमें पहले स्थान पे जम्मू कश्मीर रहा। और अभी हमने पढ़ा भी था कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने, एन कोटीश्वर सिंह नाम है उनका। और अभी जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को पहली बार जम्मू कश्मीर में लिथियम के भंडार मिले। और अगर आपसे पूछे कि डिजिटल तरीके को पूरी तरह से अपनाने वाला भारत का पहला यूनियन टेरिटरी कौन सा बना, तो आंसर होगा जम्मू कश्मीर। सरस मेले का आयोजन भी जम्मू कश्मीर में हुआ। और अभी जम्मू कश्मीर के पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता का निधन हो गया, उनका नाम था रहमान राही। और आप जानते ही हो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा है। और भारत की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत बना जम्मू कश्मीर का पल्ली गांव। तो याद रखना ये सारे पॉइंट्स। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, फरवरी 2023 में किस देश के द्वारा आयोजित डेजर्ट फ्लैग 8 अभ्यास में भारत ने पार्टिसिपेट किया? तो मतलब इसका आयोजन कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात। तो इसका नाम है डेजर्ट फ्लैग एट, एट मतलब इसका आठवां संस्करण है। आयोजन कौन करता है इसका? यूनाइटेड अरब अमीरात। और भारतीय वायुसेना ने इसमें हिस्सा लिया है। अभी भारतीय वायुसेना ने अपने 5 लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट यानी कि हल्का लड़ाकू विमान तेजस और 2 सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर विमानों के साथ इसमें पार्टिसिपेट किया। ये एक बहुपक्षीय अभ्यास है, मतलब बहुत सारे देश इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जिसमें से एक भारत भी है। इसका आयोजन किया गया 27 फरवरी से लेकर 17 मार्च तक। फिर बताइए, अभी फरवरी 2023 में भारतीय वायुसेना ये किस देश में कोबरा वॉरियर अभ्यास में भाग लेगी? तो आंसर होगा यूके। तो कोबरा वॉरियर मिलिट्री एक्सरसाइज की हम लोग बात कर रहे हैं, जो कि कहां पे होगा? यूके में। यूके में रॉयल एयरफोर्स के वॉडिंगटन एयरफोर्स बेस में होगा ये, 6 से लेके 24 मार्च 2023 तक। ये एक बहुपक्षीय अभ्यास है, मतलब मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है, काफी सारे देश इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, जैसे कि फिनलैंड हो गया, स्वीडन हो गया, साउथ अफ्रीका, अमेरिका, सिंगापुर और भारतीय वायुसेना भी इसमें पार्टिसिपेट करेगी। भारतीय वायुसेना के 5 मिराज लड़ाकू विमान, उनके साथ 2 सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर और एक I L seventy eight mid air refueller विमान भी इसमें पार्टिसिपेट करेगा। तो इतना ज़्यादा डीप में नहीं जाना है, सिंपल सा क्या याद रखना है, कोबरा वॉरियर एक्सरसाइज, इसका आयोजन कहाँ पे होता है? यूके में। भारत ने इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में अंतरराष्ट्रीय आईपी यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो आंसर होगा बयालीसवें, फोर्टी टू नंबर पे। तो यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स की नवीनतम अंतरराष्ट्रीय आईपी इंडेक्स रिपोर्ट आई है, इसमें भारत पचपन देशों में बयालीसवें स्थान पर रहा है। अब टॉप पे कौन रहा? टॉप पे अमेरिका है, सेकंड पे यूके है और तीसरे पे फ्रांस है। भारत बयालीस नंबर पर है। इस रिपोर्ट में बताया गया कि भारत का जो आकार है और आर्थिक प्रभाव वे विश्व मंच पर बढ़ रहा है। अच्छा, आप तो ये बताओ, world IP day, intellectual property day यानी कि वैश्विक बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा छब्बीस अप्रैल को। चलिए बताइए, हेज विद क्रिप्टो रिसर्च के अनुसार वर्ष 2023 में क्रिप्टो को अपनाने वाला भारत कौन सा देश बन गया है? तो आंसर होगा सातवां देश। तो हेज विद क्रिप्टो रिसर्च के अनुसार भारत 2023 में क्रिप्टो को अपनाने के लिए तैयार सातवें सबसे बड़े देश के रूप में उभरा है, जबकि ऑस्ट्रेलिया 2023 में क्रिप्टो करेंसी को अपनाने के लिए सबसे बड़ा देश है। सेकंड नंबर पे अमेरिका है और तीसरे नंबर पे ब्राजील को रखा है। अच्छा, आप मुझे बता सकते हो किसने भारत की पहली वैश्विक क्रिप्टो करेंसी इंडेक्स I C fifteen को पेश किया? तो आंसर होगा क्रिप्टो वायर ने। आपको याद है 2022 में बाईसवां वर्ल्ड ब्लॉकचेन समिट का आयोजन कहां पे हुआ था? दुबई में। चलो बताओ किसने दुनिया का पहला क्रिप्टो समर्थित पेमेंट कार्ड लॉन्च किया था? तो आंसर होगा नेक्सो ने, मास्टर कार्ड के साथ मिलकर। और इसी तरह अगर मैं आपसे पूछूं कि किस कंपनी ने भारत का पहला रुपया आधारित क्रिप्टो रुपया इंडेक्स, जिसे बोलते हैं सी आई एट, इसको लॉन्च किया, तो आंसर होगा कोइन स्विच ने। और आप जानते हो 2023 से यूरो करेंसी को अपनाने वाला बीसवां यूरोपीय देश कौन सा बना? तो आंसर होगा क्रोएशिया। तो ध्यान रखना ये पॉइंट्स, बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, राजस्थान में लक्खी मेला 2023 का आयोजन कहां पे किया गया? तो आंसर होगा सीकर में। तो राजस्थान के सीकर जिले में खाटू श्याम बाबा के लक्खी मेले का भी आयोजन किया गया 22 फरवरी से लेकर 4 मार्च तक। अच्छा, खाटू श्याम जी, इनकी कहानी क्या है? तो महाभारत आप लोगों ने देखी है, उसमें भीम थे, पांडवों की तरफ से भीम थे, महाबली महाशक्तिशाली भीम, और उनके पुत्र का क्या नाम था? घटोत्कच। यहां तक सबको याद है। लेकिन घटोत्कच के पुत्र का क्या नाम था? उनके पुत्र का नाम था बर्बरीक। और जब घटोत्कच की डेथ हो जाती है तो उनके पुत्र जो बर्बरीक थे, उन्होंने ये प्रतिज्ञा ली कि कौरवों या पांडवों में से जो भी हारेगा या जो भी टीम, जिसकी भी टीम हारती हुई दिखाई देगी, मैं उसकी तरफ से लड़ूंगा।
और ऐसा कहा जाता है वे दुनिया के सर्वश्रेष्ठ धनुधर थे। तो भगवान श्री कृष्णा जी ने सोचा कि यार अगर कौरवों की टीम हारती हुई दिखती है तो फिर ये उनकी तरफ से लड़ेगा, और ये अगर उनकी तरफ से लड़ता है तो पांडवों को मार देगा। फिर श्री कृष्ण जी ने क्या किया, साधु का भेष बना करके बर्बरीक के पास गए और बर्बरीक से उनका शीश यानी कि उनका सर मांग लिया। और जैसा कि बर्बरीक ने वचन दिया था साधु महाराज समझ करके, तो फिर उनको अपना वचन निभाना पड़ा, उन्होंने अपना शीश दे दिया, अपना सर दे दिया उनको। तो उनके इस बलिदान को देख करके श्री कृष्ण जी ने उनको एक वर दिया कि तुम कलयुग में मेरे नाम से पूजे जाओगे। तो आज बर्बरीक को ही खाटू श्याम के नाम से पूजते हैं और जहां पे श्री कृष्ण जी ने उनका सर रखा था उसी स्थान का नाम खाटू है, जो आपको मिलेगा सीकर राजस्थान में। और वहीं पे लगा है ये लक्खी मेला। अब आपको ये याद रहेगा। और कुछ मेलों की बात मैं अगर आपको बताऊं तो अंबुबाची का मेला आप जानते हो, असम में लगता है कामाख्या देवी मंदिर में। और अभी आपने देखा होगा गंगा सागर मेले का आयोजन किया गया था पश्चिम बंगाल में। माघी मेले का आयोजन हुआ था कहाँ पे? पंजाब में। और सरस मेले का आयोजन हुआ था जम्मू कश्मीर में। और अभी अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड मेले का आयोजन जो कि 36वें नंबर का था हरियाणा के फरीदाबाद में। उसमें याद रखना थीम स्टेट रहा नॉर्थ ईस्ट स्टेट जो हमारे हैं उत्तर पूर्वी राज्य, और partner country Shanghai cooperation organisation के जो सदस्य देश हैं वो। और अभी झींगा मेले का आयोजन कहाँ पे हुआ? पंजाब में। तो ये सारे मेले मैंने आपको भी रिवाइज कराए जो अभी न्यूज में थे। अच्छा, राजस्थान से चिरंजीवी योजना आपको जरूर याद आएगी और अभी ये बजट में चर्चा में थी क्योंकि इसकी जो बीमा राशि है अभी उसे 10 लाख रुपए से बढ़ा के कितना कर दिया गया? 25 लाख रुपए कर दिया गया। ये ध्यान रखना। हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, सीआरपीएफ के द्वारा वर्ष 2023 में अपना स्थापना दिवस समारोह ये कहां पे आयोजित किया जाएगा? तो आंसर होगा छत्तीसगढ़ में। देखो सीआरपीएफ की स्थापना होती है 1939 में और तब इसका नाम क्या था? Crown representative force. फिर 1949 में यानी कि स्वतंत्रता के बाद इसका नाम बदल के सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स कर दिया गया। और इस बार बात करें तो इसका चौरासीवां स्थापना दिवस मनाया जाएगा। कहां पे? छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में। और पिछले साल बात करें तो सीआरपीएफ ने अपना 83rd नंबर का स्थापना दिवस जम्मू में मनाया था। सीआरपीएफ की बात करें, गृह मंत्रालय के अंदर आता है ये। मोटो होता है इसका सेवा और निष्ठा, सर्विस एंड लॉयल्टी। और इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? सुजॉय लाल थाउसेन। तो ये पॉइंट्स आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए, संगम युग से संबंधित कलाकृतियों के प्रदर्शन के लिए किलादी साइट संग्रहालय की स्थापना ये कहां पे की जा रही है? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। तो अभी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने तमिलनाडु के किलादी में खुदाई की है और उन्हें जो भी कलाकृतियां मिली है उसे यहां एक संग्रहालय बनाकर रखेगी वो, और उसे ही कहेंगे किलादी साइट संग्रहालय।
किलादी की बात करें तो ये संगम काल की एक बस्ती है जो आपको मिलेगी तमिलनाडु में। और देखो जो तमिल कवि थे उनके युग को संगम युग कहते हैं, यानी कि संगम काल कहते हैं, और उनके साहित्य को संगम साहित्य कहते हैं। तो ये संगम युग की कलाकृतियां हैं। तो याद रखना किलादी ये तमिलनाडु के शिवगंगा जिले में एक छोटा सा गांव है। अच्छा, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात करें, इसके जनक कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आंसर होगा अलेक्जेंडर कनिंघम। हेडक्वार्टर मिलेगा कोलकाता में और इसके हेड हैं वी विद्यावती। अच्छा, इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपसे पूछूंगा current affairs के, उत्तर देना। पहले तो मुझे बताओ सिंपल सा प्रश्न, इंटरनेशनल म्यूजियम डे कब होता है? तो आंसर होगा 18 मई को। अगर मैं आपसे पूछूं अभी हड़प्पा संस्कृति का सबसे बड़ा संग्रहालय ये कहां पे बन रहा है, तो आंसर करना हरियाणा के राखीगढ़ी में। आप बताओ अभी इसरो ने किस नाम से अपना पहला वर्चुअल स्पेस म्यूजियम लॉन्च किया? तो आंसर होगा स्पार्क। चलो बताओ देश का पहला फिश म्यूजियम कहां पे बनेगा? अरुणाचल प्रदेश में। और बताओ भारतीय सेना देश का पहला पनडुब्बी संग्रहालय कहां बनाएगी? पश्चिम बंगाल में। और पूछे अगर आपसे कि देश का पहला और विश्व का दूसरा इन्फेंट्री संग्रहालय का उद्घाटन कहां पे किया गया, तो आंसर होगा इंदौर में। और विश्व का पहला मिलेगा आपको अमेरिका में। आपको याद होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री संग्रहालय का उद्घाटन किया था नई दिल्ली में। और भारत का पहला ओपन रॉक म्यूजियम ये खुला है हैदराबाद में। भारत का पहला मैरीटाइम म्यूजियम यानी कि समुद्री संग्रहालय खुलेगा गुजरात के लोथल में। और भारत का पहला लेबर मूवमेंट म्यूजियम खुलेगा केरल के अल्लापुझा में, यानी कि श्रमिक आंदोलन संग्रहालय। चलो ये बताओ भारत का पहला डिजिटल फूड म्यूजियम कहां पे खुलेगा? तमिलनाडु के तंजावुर में। और आप देख रहे हो इस प्रश्न के साथ जितनी भी इंपॉर्टेंट मैंने लिंक करके आपको जानकारियां दी है सारी की सारी इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं फिक्की के महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा शैलेश पाठक को। फिक्की मतलब federation of Indian chambers of commerce and industry. इसने शैलेश पाठक को अपना सेक्रेटरी जनरल बनाया है। फिक्की इसकी स्थापना होती है 1927 में, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। आप जानते हो अभी drug controller general of India कौन बने थे? राजीव रघुवंशी। नीति आयोग के सीईओ बने थे बीवीआर सुब्रमण्यम और इंडियन ओवरसीज बैंक के एमडी सीईओ बने थे अजय कुमार श्रीवास्तव। तो ये नाम भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए अभी किस शहर ने बायो एशिया शिखर सम्मेलन 2023 के 20वें संस्करण की मेजबानी की? तो आंसर होगा हैदराबाद। तो एशिया के सबसे बड़े life science and health care convention bio Asia का 20वां संस्करण अभी 26 फरवरी 2023 को हैदराबाद में हुआ। इसकी थीम क्या थी? Advancing for one, shaping the next generation of humanised health care. अच्छा, पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि अभी सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने हैदराबाद में ही doctor Cyrus Poonawalla centre of excellence की स्थापना की है। और अभी भारत में पहली बार फॉर्मूला ई प्रिक्स का आयोजन ये कहां पे हुआ? हैदराबाद में, जिसको जीन एरिक वर्गेन ने जीता था। और अभी हैदराबाद के आठवें और अंतिम निजाम का निधन हो गया, उनका नाम क्या था? नवाब मीर बरकत अली खान। अभी हैदराबाद का एक स्टार्टअप है खेती, जिसे 2022 का अर्थ शॉट पुरस्कार मिला था।
आप जानते हो दुनिया का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम कहां पे लगाया गया? हैदराबाद में ही। वैसे हैदराबाद में ही भारतीय बाजरा अनुसंधान संस्थान भी आपको मिलेगा। वैसे आप जानते हो अभी बजट में हमने पढ़ा बाजरे को श्री अन्न के रूप में जाना जाएगा और इसी संस्थान को जिसे अंग्रेजी में बोलेंगे Indian Institute of Millets Research, इसे उत्कृष्टता केंद्र के रूप में भी घोषित किया गया। और भारत में अपनी तरह का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब ये कहां पे स्थापित हुआ? हैदराबाद में। और हैदराबाद में स्टैचू ऑफ इक्वलिटी का उद्घाटन किया मोदी जी ने। ये संत रामानुजाचार्य जी की स्टैचू है, 216 फीट ऊंची है। और अभी यूनाइटेड नेशन ने मुंबई और हैदराबाद को tree city of the world के रूप में भी मान्यता दी थी। और भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क कहां पे खुला? हैदराबाद में। और हैदराबाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो मूसी नदी के किनारे। और हैदराबाद को भारत में मिलाने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? ऑपरेशन पोलो। अब ये तो मैंने आपको हैदराबाद न्यूज में था तो इससे संबंधित कुछ current affairs के पॉइंट्स रिवाइज करा दिए, लेकिन यहाँ सम्मेलन की बात हो रही है तो अगर वो भी हम रिवाइज कर लें तो देखो ग्लोबल टेक समिट का आयोजन कहाँ हुआ था अभी? विशाखापत्तनम में। अभी Economic Times Global Business Summit का आयोजन हुआ था नई दिल्ली में। अभी तेईसवां India International sea food show का आयोजन कोलकाता में। और अभी पहला भारत स्टैक डेवलपर सम्मेलन का आयोजन हुआ नई दिल्ली में। अभी तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ? अहमदाबाद में। और अगर आपसे पूछे कि अभी जनवरी में 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन कहाँ हुआ? नागपुर में। अभी अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन व्यापार मेले फितूर 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? मैड्रिड स्पेन में। तो ये पॉइंट्स भी आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, फरवरी 2023 में चौदहवें राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव का आयोजन ये कहां पे किया गया? तो आंसर होगा राजस्थान में। तो चौदहवें राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव का आयोजन राजस्थान के बीकानेर में करनी सिंह स्टेडियम में किया गया 25 फरवरी से लेकर 5 मार्च 2023 तक। इसका उद्देश्य है देश की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करना, बढ़ावा देना उसे और उसे लोकप्रिय बनाना। और इस महोत्सव का आयोजन केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के द्वारा किया गया। और आप जानते हो हमारे संस्कृति मंत्री कौन है? कल्चरल मिनिस्टर जी किशन रेड्डी। अच्छा, कुछ इंपॉर्टेंट महोत्सव मैं आपको रिवाइज कर रहा हूं। तो अभी राष्ट्रीय आदि महोत्सव का आयोजन हुआ नई दिल्ली में। अंतर्राष्ट्रीय कला महोत्सव का आयोजन हुआ नई दिल्ली में। खजुराहो नृत्य महोत्सव का आयोजन हुआ मध्य प्रदेश में। अंतर्राष्ट्रीय लुसोफोन महोत्सव का आयोजन हुआ गोवा में। आठवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन हुआ भोपाल में। संगाई महोत्सव का आयोजन हुआ हुआ मणिपुर में। मेदा राम जतारा महोत्सव का आयोजन हुआ तेलंगाना में। हॉर्नबिल महोत्सव हम मनाते हैं नागालैंड में। अभी 26वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 का आयोजन हुआ कर्नाटक के हुबली में। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ? हरियाणा के कुरुक्षेत्र में।
और पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री तट महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ? केरल में। धानु जात्रा महोत्सव का आयोजन हुआ उड़ीसा में। चेरचेरा महोत्सव का आयोजन हुआ छत्तीसगढ़ में। और अभी काला घोड़ा कला महोत्सव का आयोजन हुआ था मुंबई में। तो ये सारे इंपॉर्टेंट महोत्सव जो अभी हाल ही में एक आध महीने में हमने मनाए, मैंने आपको रिवाइज करा दी, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में राष्ट्रीय प्रोटीन दिवस कब मनाया गया? 27 फरवरी को। तो देश में हर साल 27 फरवरी को नेशनल प्रोटीन डे के रूप में मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय स्तर की सार्वजनिक स्वास्थ्य पहल राइट टू प्रोटीन ने 27 फरवरी 2020 को भारत में पहले प्रोटीन दिवस का आयोजन किया था, और जिसका उद्देश्य है प्रोटीन के पोषण से संबंधी होने वाले लाभों के बारे में जागरूक करना लोगों को। और आपको याद ही है, एक सामान्य व्यक्ति की अगर बात करें तो हर दिन उसको कितना प्रोटीन चाहिए? 45 से 60 ग्राम उसे प्रोटीन लेना चाहिए। एक पोषण अभियान आपको याद होगा जिसे मार्च 2018 में शुरू किया गया था राजस्थान के झुंझुनू से। इसका पोषण का मतलब क्या होता है? प्रधानमंत्री overreaching scheme for holistic nutrition. और इस अभियान का उद्देश्य है गर्भवती महिलाओं को, जो माताएं हो गई, जो बच्चे हो गई, उनमें पोषण की आवश्यकता को पूरा करना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। चलिए फिर बताइए, अभी फरवरी 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कमल के आकार के टर्मिनल वाले किस हवाई अड्डे का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा शिवमोग्गा हवाई अड्डा। तो अभी प्रधानमंत्री जी ने कमल के आकार वाले टर्मिनल के साथ शिवमोग्गा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया। कहां पर है ये? तो आंसर होगा कर्नाटक में, जिसके निर्माण में लागत आई है 450 करोड़ रुपए। चलो अगर मैं आपसे पूछूं अभी किस हवाई अड्डे पर देश का पहला मल्टीप्लेक्स थिएटर शुरू हुआ, तो आंसर होगा चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट। आप जानते ही हो अभी नागरिक विमानन महानिदेशालय directorate general of civil aviation के प्रमुख बने विक्रम देवदत्त। और बताओ सरकार ने 2025 तक कितने नए हवाई अड्डे बनाने का टारगेट रखा? 220। और सोलर एविएशन फ्यूल का इस्तेमाल करने वाली पहली एयरलाइन बनी कौन सी? Swiss international airline. अभी चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदल के भगत सिंह जी के नाम पे कर दिया गया। अरुणाचल प्रदेश के अभी तीसरे हवाई अड्डे का नाम डूनी पोलो हवाई अड्डा रखा गया। अभी प्रधानमंत्री जी ने झारखंड में देवघर हवाई अड्डे का भी उद्घाटन किया था। अच्छा, अगर आपसे पूछे कि कौन सा हवाई अड्डा पूरी तरह से हाइड्रो और सोलर से चलने वाला पहला हवाई अड्डा बना, तो आंसर होगा इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। चलो आप मुझे ये बताओ, औरंगाबाद हवाई अड्डे का नाम बदल के क्या कर दिया गया? संभाजी महाराज एयरपोर्ट। अयोध्या एयरपोर्ट, इसका नाम मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के नाम पर रखा गया। और गोपीनाथ बारदोलाई इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये आपको असम में मिलेगा, बड़ी आसानी से आप बता सकते हो, आधुनिक असम का संस्थापक इनको कहा जाता है। अगर आपसे ये पूछे कि जयप्रकाश नारायण एयरपोर्ट का मिलेगा पटना में।
वीर सावरकर एयरपोर्ट अंडमान निकोबार में, सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट ये कोलकाता में मिलेगा और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एयरपोर्ट नागपुर में मिलेगा। लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट बताओ, ये वाराणसी में मिलेगा और चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट लखनऊ में मिलेगा और बिरसा मुंडा एयरपोर्ट आपको कहाँ मिलेगा? रांची में, और इनके नाम के नाम पे स्टेडियम मिलेगा उड़ीसा में। अभी हरियाणा का जो हिसार एयरपोर्ट है ना, उसका नाम भी बदल के महाराजा अग्रसेन के नाम पे रख दिया गया। और वैसे हमारे एविएशन मंत्री, नागरिक विमानन उड्डयन मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य सिंधिया। और याद रखना स्टील मंत्रालय भी इन्हीं के पास है। सारे पॉइंट्स ध्यान रखना, बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी किस राज्य में पहली बार दैनिक अनुष्ठान करने के लिए राज्य के एक मंदिर में एक जीवित हाथी जैसा एक यांत्रिक हाथी देवता को समर्पित किया गया? तो आंसर होगा केरल। तो केरल में पहली बार दैनिक अनुष्ठान करने के लिए केरल के एक मंदिर में एक जीवित हाथी जैसा एक यांत्रिक हाथी देवताओं को समर्पित किया गया। मतलब एक रोबोटिक हाथी है, रोबोट है हाथी के रूप में, जिसका नाम है इरिंजाडा पिल्ले रमन। तो ये जो रमन हाथी है ये सुरक्षित और क्रूरता मुक्त तरीके से मंदिर में समारोह आयोजित करने में मदद करेगा और इस तरह असली हाथियों के पुनर्वास और जंगलों में रहने में मदद मिलेगी और उनके लिए कैद की भयावहता समाप्त होगी। मतलब असली हाथी को हमें यहाँ पे लाना नहीं पड़ेगा, वो काम नकली हाथी कर देगा। हाथियों से एक डे याद आएगा, वर्ल्ड एलिफेंट डे। ये वर्ल्ड यूथ डे मनाते हैं ना, उसी दिन मनाते हैं 12 अगस्त को। और आप जानते हो देश का 33वां या यूं कहूं उत्तर प्रदेश का दूसरा एलिफेंट रिजर्व ये कौन सा है? तराई एलिफेंट रिजर्व। और अभी एशिया के सबसे लंबे दांतों वाले हाथी का निधन हो गया था, अभी 2022 की बात है, उसका नाम क्या था? भोगेश्वर। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भाषा model L L A M A Llama इसको लॉन्च करने की घोषणा की? तो आंसर होगा मेटा। मेटा जिसे पहले फेसबुक के नाम से जाना जाता था, इसने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भाषा मॉडल लामा लॉन्च करने की घोषणा की है। ये मेटा के द्वारा विकसित एक बड़ा भाषा मॉडल है जो चैट जीपीटी के समान है। और चैट जीपीटी के बारे में मैंने आपको बताया था, इसको माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च किया था, आपको डिटेल में समझाया भी था। तो अभी उसी के तर्ज पे फेसबुक ने ये लामा को लॉन्च किया है। और इस मोड का मुख्य उद्देश्य क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के क्षेत्र में शोधकर्ताओं की, रिसर्चर्स की सहायता करना। और ये जो लामा है ये मेटा के द्वारा बनाया गया तीसरा बड़ा भाषा मॉडल है। पहला था गैलेक्टिका, दूसरा था ब्लेंडर, और अभी आपको याद होगा हमने पढ़ा था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित बार्ड चैटबॉट को लॉन्च किया था किसने? गूगल ने। तभी मैंने आपको चैट जीपीटी के बारे में समझाया था। चलो अभी एक प्रश्न का उत्तर और दो, किसने भारतीय भाषाओं को डिजिटल दुनिया में बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट एलोरा ये शुरू किया था? तो आंसर होगा इसका माइक्रोसॉफ्ट। देखो फेसबुक की बात करते हैं तो इसकी स्थापना होती है 4 फरवरी 2004 में, हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएस में है और इसके फाउंडर और सीईओ मार्क जकरबर्ग है। और अभी कुछ समय पहले मेटा इंडिया की वाइस प्रेसिडेंट बनाई गई थी कौन? संध्या देवनाथन।